Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My name is Dr. Noreen Waheed PT and you are watching my official YouTube channel. How to do a research. Today's topic of discussion is uh, how to do a research or from where I should start my research. तो इसके लिए आपको एक बात जहन में रखनी है कि एक तो आपको पता होना चाहिए कि सर्च और research में क्या डिफरेंस है। सर्चिंग का मतलब होता है to find out something and research to find out again and again. It mean to search again and again. बहुत ज़्यादा नॉलेज विकीपीडिया पे और हमें बुक्स से बहुत आ, सारा नॉलेज मिल जाता है, थेरीज़ मिल जाती हैं। तो हम उन्हीं चीज़ों को जब दोबारा से उनकी मज़ीद डीप जाते हैं और मज़ीद उनके बारे में सर्चिंग करते हैं तो उसको research कहते हैं। Research मतलब again to find out something, to add up knowledge in in existing knowledge, okay, और to find a new fact about anything. Basic knowledge पहले से मौजूद है, थेरीज़ हैं, हम उनको उनके ऊपर मज़ीद रिसर्चेज़ करते हैं, तो इसलिए हम उसको research कहते हैं। तो एक बात आप जहन में रखें कि research हमेशा शुरू होती है क्वेश्चन से। आपके माइंड में एक क्वेश्चन आता है, फॉर एग्ज़ाम्पल आप बैठे हुए हैं और सडनली आपको सर्वाइकल पेन होती है या ग्रेजुअली आपको सर्वाइकल पेन होती है और जब आप पढ़ रहे हैं या आप कोई काम कर रहे हैं तो वो बार बार आपको इंटरप्ट कर रही है वो पेन, या फिर आप क्या कर रहे हैं, आपके अटेंशन को डाइवर्ट कर रही है, तो आप एकदम से सोचते हैं कि मुझे ये दर्द क्यों है, वाई। सो एक क्वेश्चन आपके जहन में आता है, यहाँ यहाँ से आपकी research स्टार्ट होती है। तो सबसे पहले एक क्वेश्चन जो कि हमेशा स्टार्ट होता है, why, what, how, where and so on. Question आपका ये भी हो सकता है कि वो कॉजेज़ से रेलिवेंट हो सकता है कि क्यों मुझे ये पेन है, या फिर वो ट्रीटमेंट से रेलिवेंट हो सकता है कि ये मुझे पेन जो है इसका ट्रीटमेंट क्या होगा, या फिर जो है वो फैक्ट्स के अकॉर्डिंग आपके जहन में क्वेश्चन आ सकता है कि क्या फैक्टर्स हैं ऐसे जो ये पेन मुझे। सबसे पहले आप क्या करते हैं कि जब आपके जहन में क्वेश्चन आता है तो आप उसका आंसर ढूंढते हैं। आंसर कैसे ढूंढते हैं? आप करते हैं रिव्यू करते हैं, रीडिंग करते हैं, जिसको आप कहते हैं कि आप review literature, literature existing knowledge जो है, जो पहले से उसके बारे में लोगों ने अपना थेरीज़ वगैरह बनाई हुई है, तो वो आप उन उनको रीड करते हैं, ठीक है। वो बुक्स भी हो सकती हैं, वो आपके आर्टिकल्स भी हो सकते हैं, आपकी रिसर्चेज़ भी हो सकती हैं। आप लाइक ऑनलाइन researches पढ़ते हैं या आप बुक्स वगैरह पढ़ते हैं, जर्नल्स पढ़ते हैं, तो ये सारी चीज़ें जो है ना उसको हम कहते हैं literature review. After literature review आपके कुछ जो पॉइंट्स हैं वो क्लियर हो जाते हैं। फॉर एग्जांपल आपको पता चल जाता है कि अच्छा मुझे दर्द जो है गर्दन में या नेक पेन जो मुझे है वो इस वजह से है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप सोचते हैं कि अच्छा मुझे ही क्यों है, आप उसके फैक्टर्स को सर्च करते हैं, फिर फिर अगेन आप जो है वो लिटरेचर रिव्यू करते हैं। अगर आपको जवाब उसका मिल जाता है तो फिर आपके जहन में जो नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा फिर आप उसको लेके चलेंगे, ठीक है। और अगर आप सेटिस्फाइड हो
तो आप research paper लिख सकते हैं। जो आपने लिटरेचर रिव्यू से डाटा कलेक्ट किया है उसको एनालाइज करके आप एक research paper लिख के उसको पब्लिश करवा सकते हैं।
जो नेक्स्ट स्टेप है वो है आपका अजम्पशन, ठीक है। अब आपने आपके जहन में क्वेश्चंस आए, अगर आपको किसी एक क्वेश्चन का जवाब नहीं मिलता, मेरे भी जो सिटिंग आवर्स हैं वो उतने ही हैं और जो सेकंड पर्सन है जिसको आप सोच रही हैं उसके भी सिटिंग आवर्स इतने हैं, तो ये पेन मुझे ही क्यों है? तो आप फिर फैक्टर्स में जाती हैं, उनमें से किसी एक फैक्टर की आपको आपको लगता है कि उस फैक्टर के ऊपर रिसर्चेज़ आपको नहीं मिल रही हैं, ठीक है। वो एज फैक्टर हो सकता है, वो आपका या सिटिंग आवर्स जो है ना वो हो सकते हैं, या आपके पोस्चर की कोई वजह हो सकती है अगर आप कॉजेज़ को देखना चाह रही हैं, ठीक है। या आप अगर आप ट्रीटमेंट की तरफ जा रही हैं तो फिर आपने ट्रीटमेंट सर्च किए हैं, आपको एक दो ट्रीटमेंट जो है वो मिल जाते हैं, लेकिन आपको मोस्ट बेस्ट ट्रीटमेंट चाहिए और उस इस तरह की कोई research नहीं है, तो आप क्या करती हैं कंपैरिजन की तरफ चले जाते हैं, ठीक है। तो आप क्या करते हैं लाइक एक से ज़्यादा जो ट्रीटमेंट्स हैं उनके कंपैरिजन में चले जाते हैं, तो कंपैरेटिव स्टडी आप यानी कि करते हैं, एक्सपेरिमेंटल स्टडी वो हो सकती है, या एक से ज़्यादा फैक्टर्स को आप कंपेयर कर सकते हैं, या आप एसोसिएशन देख सकते हैं, या आप ट्रीटमेंट्स का इफ़ेक्ट देख सकते हैं, या आप एक से ज़्यादा ट्रीटमेंट के इफ़ेक्ट का कंपैरिजन देख सकते हैं। वो सारा वो डिपेंड करता है कि अगर जब आपने लिटरेचर रिव्यू स्टार्ट किया उस प्रॉब्लम, उस स्पेसिफिक प्रॉब्लम के ऊपर और आपको किस कुछ क्वेश्चंस के जवाब नहीं मिल रहे, आप रिसर्चेस पढ़ रहे हैं, रिव्यू कर रहे हैं और आपको लग रहा है कि यहाँ पे यहाँ पे इस टॉपिक पे इस स्पेसिफिक पॉइंट के ऊपर मुझे ज़्यादा रिसर्चेज नहीं मिल रही, ठीक है, और जो एक दो मिल रही हैं वो भी वो उस पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं है जिस पॉइंट ऑफ व्यू से आप उसका जवाब चाहते हैं। This is a research gap. अब आपको पता चल गया है कि आपने बहुत ज़्यादा research स्टडी करनी है, लाइक दस बारह research स्टडी करने के बाद आप ये ख़ुद से सजेस्ट नहीं कर सकते हैं कि हाँ ठीक है इसके इसके ऊपर रिसर्चेज नहीं है तो मैं ये न्यू टॉपिक है तो मैं इसको कर लेता हूँ। नहीं, आपको बहुत ज़्यादा रिसर्चेज पढ़नी है और then find out करना है कि कहाँ पे किस जो स्पेसिफिक पॉइंट है उसके ऊपर रिसर्चेज जो है वो कम है।
उसके बाद आपने उस पॉइंट को लेके चलना है। This is research gap, ठीक है। आपने research गैप फाउंड, फाइंड आउट कर लिया और आपके जहन में एक क्वेश्चन था जो कि क्लियर नहीं हुआ या आप सेटिस्फाइड नहीं हुई। अब आप रे-, अब आपकी जो असल जो सिस्टमेटिक वे ऑफ research है कि लाइक उसकी मेथडोलॉजी क्या होनी है, स्टडी सेटिंग क्या होनी है, सैंपल क्या होना है, पॉपुलेशन क्या होनी है, वो सारी चीज़ें अब आपने सेट करनी है। तो उस वो तो एक, एक स्ट्रक्चर बना हुआ है, आपने उसके अकॉर्डिंग चलना है। लेकिन अब आपके जहन में एक चीज़ है कि ये एक ऐसा पॉइंट है जिसको मैं लेके चल सकता हूँ, ये यूनिक है, इससे टॉपिक आपका अच्छा बनेगा, ठीक है, और यूनिक टॉपिक होगा, research गैप होगा, कोई वजह होगी आपकी research करने की, यानी कि एक अच्छा रैशनल है आप उसके ऊपर बना सकते हैं, उसके इफ़ेक्ट्स यानी उसके बेनिफिट्स आपकी स्टडी के जो बहुत होंगे, तो उस लिहाज से आपकी स्टडी की सिग्निफिकेंस बढ़ेगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपके जहन में कब स्टार्ट होती हैं, लाइक आपका जो मेन स्टेप स्टार्ट होता है, सबसे पहले आपका क्वेश्चन जहन में आता है, देन आप लिटरेचर रिव्यू करते हैं। सिर्फ क्वेश्चन का आंसर नहीं मिल रहा तो आप सोचते हैं कि अच्छा मैं इस सवाल को लेके चलता हूँ, इस क्वेश्चन को लेके चलता हूँ और इस टॉपिक के ऊपर research करता हूँ। In fact topic relevant to your question और रेलिवेंट योर hypothesis जो आप बनाते हैं आगे जाके। टॉपिक इनफैक्ट मेन टाइटल होता है। सबसे पहले आपने प्रॉब्लम को देखना है कि प्रॉब्लम क्या है, फिर आपने उसके उस प्रॉब्लम में आप किस चीज़ को देखना चाह रहे हैं वो वेरिएबल, वेरिएबल्स हो जाएंगे। उसके बाद आप कौन सी पॉपुलेशन ले रहे हैं वो आप उसमें ऐड कर देंगे। तो ये तीन चार कीवर्ड्स आप मिला के एक टॉपिक बनाते हैं। तो हाइपोथेसिस होता है कि आप अजम्पशन करते हैं कि क्या आ, ये जो फॉर एग्जांपल अगर आपको ट्रीटमेंट एक बेस्ट ट्रीटमेंट नहीं मिला है तो आप फिर दो ट्रीटमेंट्स को लेके कंपैरिजन में आप चलना चाह रहे हैं। तो पहले आप आ, एक हाइपोथेसिस बनाते हैं जिसको हम नल हाइपोथेसिस कहते हैं, जिस अगर आप कोई एसोसिएशन देखना चाह रहे हैं तो इस फैक्टर की फॉर एग्जांपल नेक पेन की लॉन्ग स्टैंडिंग के साथ कोई एसोसिएशन नहीं है, ठीक है, इस तरह का आप एक नल हाइपोथेसिस बना लेते हैं एंड देन आप उसका ऑल्टरनेटिव हाइपोथेसिस बनाते हैं, यानी पॉजिटिव, यानी आप उसमें आप बताएंगे कि हाँ जी इन, इन दोनों का एसोसिएशन है या ये ट्रीटमेंट दोनों इनमें कोई डिफरेंस नहीं है या इनका कोई इफ़ेक्ट जो है ना, इनके इफ़ेक्ट्स में कोई डिफरेंस नहीं है। तो ये आपके हाइपोथेसिस बन गए। लेकिन जो बेसिक स्ट्रक्चर होती है टॉपिक की उसमें आपका एक तो प्रॉब्लम आता है, मेन प्रॉब्लम, ठीक है, उसके बाद जिस वेरिएबल पे आप काम करना चाह रहे हैं, उसके बाद थर्ड नंबर पे आपका आ जाता है कि आप ट्रीटमेंट वगैरह कोई देना चाह रहे हैं या अगर आप ट्रीटमेंट नहीं दे रहे, आप सर्वे या एसोसिएशन वगैरह देख रहे हैं तो फिर ये वाला स्टेप नहीं आता। और फोर्थ जो पॉइंट आता है वो आपकी पॉपुलेशन आती है, ठीक है। और समटाइम आपकी जो स्टडी सेटिंग है वो भी आप उसमें अपने टॉपिक में मेंशन कर देते हैं।